रेड पांडा शरीर के बराबर होती है पूंच की लंबाई लाल पांडा को भालू परिवार का सदस्य माना जाता है यह खासकर हिमालय की दक्षणी चोटियों, दक्षणी पश्चमी चीन, सिक्किम, असम एवं उत्तरी अरुनाचल प्रदेश के जंगलों में पाय जाते है यह चेहकने यह चूचू की आवाज करने के अलावा अधिकतर चुपी रहते है रेड पांडा लुप्तप्राय पशु की श्रेनी में शामिल है लाल पांडा की दो प्रजातियां है पहली प्रजाती को लाल पांडा और दूसरी प्रजाती को चाइनीज पांडा कहा जाता है आम तोर पर पांडा मासाहारी होते हैं, लेकिन बांस की शाखा और मश्रूम समेट शाखनी खाते हैं वर्ष 2008 में लाल पांडा को लुपत प्राय वन्यजीब की श्रेनी में रखा गया था रेड पांडा अधिकतर समय पेड़ पर ही बिताते हैं ये एकांत पसंद प्रानी होते हैं, इनके शरीर के बराबर इसकी पूंच की लंबाई होती है लाल पांडा लगभग 25 वर्षों तक जीवित रहता है, इनका वजन लगभग 3-6 किलो तक होता है वर्ष साल 2020 से लाल पांडाओं के संरक्षन हितु हर वर्ष सितंबर के तीसरे शनिवार को अंतराष्ट्रिय रेड पांडा दिवस मनाया जाता है